हे गाइस, क्या हालचाल हैं आप सभी के। स्वागत है आप सभी का USBRL project की अपडेट में। आज की इस वीडियो में बात करेंगे USBRL के संगलदान से रियासी के बीच में होने जा रहे कमिश्नर रेलवे सेफ्टी के इंस्पेक्शन के ऊपर। जी हाँ, CRS यहाँ पे 25 जून 2024 को होने जा रहा है। 25 जून के दिन होने वाले इस CRS के अंदर आपको और हमें क्या देखने को मिलेगा, किस तरीके से इस कमिश्नर रेलवे सेफ्टी के इंस्पेक्शंस को कंडक्ट किया जाएगा और यहाँ पे महज 10 दिन बाकी हैं। इन 10 दिनों में यहाँ पे रहने वाला बचा हुआ जो भी काम है वो वाकई में कंप्लीट हो पाएगा। इन सभी चीज़ों के ऊपर आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे। लेकिन वीडियो को शुरू करें इससे पहले आप लोग अगर चैनल पे नए आए हैं और रेलवे से जुड़े कंटेंट देखना चाहते हैं, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं आज की अपने इस अपडेट को। गाइज, नॉर्थन रेलवे के सीनियर्स ने कल के दिन यहाँ पे विजिट की है और उन्होंने कहा है ट्रेन बहुत जल्द आ सकती है। यहाँ पे बात हो रही है रियासी संगलदान सेक्शन की, जो कि 50 किलोमीटर का सेक्शन है और ये यहाँ पे बहुत जल्द ओपन होने वाला है। फिलहाल CRS की बात करें तो कमिश्नर रेलवे सेफ्टी के इंस्पेक्शंस 25 जून 2024 को हो सकते हैं। ये एक टेंटेटिव डेट है और इसके ऊपर खड़ा उतरने के लिए भारतीय रेलवे को जो काम है वो तेज़ी से करना होगा। एक्चुअली में बात हो रही है sawalkote railway station की, जो कि मैंने आपको बताया था कल के दिन यहाँ पे sawalkote railway station के ऊपर अब जो OHE इरेक्शन का काम है वो शुरू कर दिया गया है। OHE मास्ट इरेक्ट किए जा रहे हैं और दूसरी तरफ जो टनल थी T13 tunnel, उसके अंदर भी रिजिड ओवरहेड कैटेनरी सिस्टम को इंस्टॉल किया जा रहा है। बाकी ट्रैक लेइंग का काम ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है, मेजर माइनर इक्विपमेंट्स इंस्टॉल किए जाने बाकी हैं। sawalkote railway station का ओवरऑल जो अलाइनमेंट है, ओवरऑल व्यू है, वो आपको कंप्लीट नजर आएगा। वैसे मैं आपको उसकी अपडेट नहीं दे रहा हूँ। बाकी आपको बता दूँ, कमिश्नर रेलवे सेफ्टी के जो इंस्पेक्शंस हैं वो 25 जून 2024 को कराने के लिए अभी सिर्फ महज 10 दिन बाकी हैं। इन 10 दिनों के अंदर यहाँ पे बीच के जो सेक्शंस हैं जिनको हम नहीं भी जानते हैं, जिनके ऊपर हो सकता है काम बाकी हो, उन सभी को भारतीय रेलवे को रेडी करना होगा, क्योंकि कमिश्नर रेलवे सेफ्टी के इंस्पेक्शंस एक फाइनल इंस्पेक्शंस होते हैं जिनके अंदर यहाँ पे सभी चीज़ों की सेफ्टी मेजरमेंट्स हो जाती है। जी आप कह सकते हैं जून की लास्ट वीक में यहाँ पे कमिश्नर रेलवे सेफ्टी के इंस्पेक्शंस हो सकते हैं, क्योंकि ओवरऑल पूरा USBRL project का ये अलाइनमेंट कंप्लीट हो चुका है रियासी से संगलदान के बीच का। बाकी अगर मैं बात करूं CRS inspection की, तो इसमें एक वैन आती है जिसमें काफ़ी सारे मेजर इक्विपमेंट्स लगे होते हैं, जो कि यहाँ पे काफ़ी सारे मेजरमेंट्स करती है। आप जानते हैं ये पूरा हिस्सा नया तैयार हुआ है और ऐसे में भारतीय रेलवे की मेनली जो प्रायोरिटी है वो पैसेंजर्स की सेफ्टी को लेकर है। CRS के अंदर आप कह सकते हैं कि यहाँ पे चेक किया जाएगा कि यहाँ पे जो ट्रैक्स बिछाए गए हैं उनमें कोई किसी तरीके का फॉल्ट तो नहीं है, यहाँ पे इलेक्ट्रिफिकेशन का जो काम किया गया है उसके अंदर कोई फॉल्ट तो नहीं है। साथ ही में सिग्नलिंग सिस्टम जैसे और भी कई सारी चीज़ें जो इंस्टॉल की गई हैं उन सभी को चेक किया जाएगा और यहाँ पे CRS रिपोर्ट तैयार की जाएगी, रेलवे बोर्ड को भेजी जाएगी। रेलवे बोर्ड से जैसे ही अप्रूवल मिलेगा यहाँ पे कमर्शियल ऑपरेशंस, यहाँ पे ट्रेनें जो हैं वो शुरू की जाएंगी।
देखिए यहाँ पे CRS वैन किस तरीके की दिखाई देती है उसको मैं आपको स्क्रीन पे शो कर रहा हूँ। और CRS वैन के अंदर अब क्या-क्या चीज़ें होती हैं, किस तरीके से कमिश्नर रेलवे सेफ्टी के इंस्पेक्शंस होते हैं। तो देखिए वैन के अंदर आपको सबसे पहली चीज़ इंस्पेक्शन इक्विपमेंट ही देखने को मिलते हैं, जिसमें कई सारे सेंसर्स होते हैं और मेनली देखें तो अल्ट्रासोनिक फ्लो डिटेक्शन इक्विपमेंट होता है और दूसरी तरफ आपको यहाँ पे ट्रैक ज्योमेट्री मेजरमेंट सिस्टम देखने को मिलता है। दूसरी चीज़ लगी होती है कम्युनिकेशन सिस्टम, जिससे कि यहाँ पे जो CRS की टीम होती है वो रेलवे के ऑफिशियल से आप कह सकते हैं कि कम्युनिकेट करती है। किसी भी तरीके की जो फॉल्ट्स होते हैं या फिर जो भी चीज़ें निकल कर आती हैं वो एक दूसरे के बीच में शेयर होती हैं। थर्ड चीज़ आपको देखने को मिलेगी रिकॉर्डिंग मैनुअल, जिसके अंदर आप कह सकते हैं जो दस्तावेज़ होते हैं, जो यहाँ पे निरीक्षण किया जा रहा होता है उसकी जो आप कह सकते हैं एक रिपोर्ट होती है उसको तैयार करने के लिए रिकॉर्डिंग मैनुअल होता है, जो कि अपने आप किसी भी तरीके के फॉल्ट या फिर जो चीज़ें सही हैं उन सभी को रिकॉर्ड करता है, रिपोर्ट तैयार करता है। फोर्थ चीज़ आपको देखने को मिलेगी वर्क स्टेशन CRS वैन के अंदर। वर्क स्टेशन में आप कह सकते हैं कि जो CRS की टीम होती है वो डाटा एनालाइज करती है, कोऑर्डिनेशन बैठाती है और इस तरीके से ओवरऑल जो रिपोर्ट है वो तैयार की जाती है। फिफ्थ चीज़ आपको सेफ्टी इक्विपमेंट्स देखने को मिलते हैं। हर तरीके के डाटा कलेक्शंस यहाँ पे आप कह सकते हैं कलेक्ट किए जाते हैं और एक छोटी-छोटी चीज़ों को यहाँ पे मेज़र किया जाता है। उसके बाद CRS आप कह सकते हैं इंस्पेक्शन जो है वो कंप्लीट होता है और फिर रिपोर्ट तैयार होकर रेलवे बोर्ड को जाती है। एंड इसी तरीके की और भी चीज़ें होती हैं। बाकी कुछ इस तरीके से CRS होता है। बाकी आज की वीडियो में भी इतना ही रखते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली अपडेट्स आप देख सकें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को जरूर से शेयर कर दीजिएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। आपके कुछ डाउट या क्वेरीज हो वो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और इंस्टा आईडी Rail Lover Gulam पे आके मुझे फॉलो या पर्सनली डीएम वगैरह कर सकते हैं। मैं आज की वीडियो में इतना ही रखता हूँ, आपसे मिलता हूँ बहुत जल्द किसी और नई अपडेट के साथ। जब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। Hope to see you again. Bye bye guys.